नमस्कार दोस्तों, Anju balcony and terrace garden में आपका स्वागत है। तो आज आपको मैं अपराजिता के फूल के आयुर्वेदिक फ़ायदे क्या क्या फ़ायदे हैं इनको ये बताएँगे। सबसे पहला फ़ायदा है इसका शुगर के लिए ये जो फूल हैं बहुत ही रामबाण है, शुगर आपकी कंट्रोल रहती है। तो आप या तो इसके फूल को इस तरह से ही खुद ही ऐसे ही खा सकते हैं, चाहे तो जो फूल होता है एक फूल दो फूल जितने, या फिर उसकी चाय बना के। दूसरा ये पाचन के लिए भी बहुत ही अच्छा उपाय है, तो आप इसके फूलों की या तो चाय बना के या फिर ऐसे ही आप इनको यूज़ कर सकते हैं। और हमारे पास इसके तीन चार कलर हैं, तो ब्लू कलर सबसे ज़्यादा यूज़ में आता है और ज़्यादा उगता है। ये देख रहे हैं आप, काफ़ी अच्छे। और आप इसे गमले में ही उगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पास ज़मीन नहीं है। वेट लॉस के लिए भी तीसरा इसका बहुत ही अच्छा, इसकी दो बार आप चाय बनाएं वेट लॉस के लिए। वाइट वाला फूल भी आप काम में ले सकते हो और ब्लू वाला भी, दोनों को मिलाएंगे तो थोड़ा ग्रीनिश लुक आता है जो चाय का। और अगर केवल ब्लू का आप बनाते हैं तो ब्लू कलर की ही चाय बनती है। तो इसमें आपको चौथा इसका फ़ायदा है एंटीऑक्सीडेंट, मतलब आपकी जो एजिंग की जो प्रॉब्लम है थोड़ा, वो उससे आपको फ़ायदा मिलता है। तो इसमें बहुत अच्छे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो आपके एज को भी जल्दी नहीं बूढ़ा होने देते। तो आप इन फूलों को अगर भगवान के ऊपर चढ़ा देते हैं, उसके बाद अगर ड्राई भी हो जाए, ड्राई करके भी आप रख सकते हो। और जितने ज़्यादा आप इनके फूल को तोड़ते रहोगे ये और ज़्यादा आते हैं। कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बहुत अच्छा है। कोलेस्ट्रॉल जिनका ज़्यादा आता है उनके लिए कोलेस्ट्रॉल के लिए भी ये मेंटेन रखता है। तो आप इसके एक बार आपने उगाया उसमें काफ़ी बीज आ जाते हैं और उगाते जाएं आप। बस इसको धूप में उगाने की ज़रूरत है, मेन चीज़ है इसको आपको धूप में रखना पड़ेगा। आप इसे नीचे अपने इंडोर में नहीं उगा सकते हैं, धूप में कोई भी जगह आप उगा दीजिए। बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक दृष्टि से ये बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप इसे ज़रूर उगाएं। और सुंदरता में भी ये बहुत सुंदर दिखता है, बेल इसकी सुंदर लगती है। आप इसकी तीन चार पाँच बेल लगा सकते हैं, आपके पास जितनी बड़ी जगह है उसके अकॉर्डिंग। तो इसके जो आप सीड्स को रख लीजिए और डाल दीजिए, बारिश के बाद ये उग जाता है, ज़्यादातर बारिश में उगता है। अभी इस टाइम भी इसके फूल आ रहे हैं। तो आप इसकी चाय कैसे बनाएंगे मैं आपको ये बता देती हूँ। ये देखिए, कोई भी बर्तन लेंगे उसमें आप इसकी ड्राई लीफ, जो ड्राई फूल हैं उनकी चाय बनाएंगे। वैसे तो इसकी पत्तियाँ भी बहुत काम की होती है।
तो आप इस तरह से इसके फूल मैं इनको इस तरह से रखा हुआ है नेट में, देख सकते हैं आप। तो इनमें से ले लेंगे आठ दस फूल और इसमें कुछ बीच में गुलाब की पत्तियाँ भी हैं, वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर साथ में आ जाए। तो एक बार इनको और वॉश करके और फिर आप सीधे इनको गर्म कीजिए। थोड़ी देर में इसका पानी जो है थोड़ा थोड़ा ब्लू होगा, फिर उसके बाद डार्क ब्लू और ग्रीन भी हो सकता है अगर आपने वाइट फूल भी मिलाए साथ में। तो इस तरह से आप इसकी चाय बनाएँ और हल्की सी थोड़ा गर्म से हल्की ठंडी हो जाए तब भी पी सकते हैं और डायरेक्ट भी पी सकते हैं। बहुत ही अच्छी चाय है। अगर आप मार्केट में जाएँगे तो आपको सौ ग्राम ही चार सौ रुपये की शायद मिलते हैं। बहुत महँगे फूल हैं, ढाई सौ रुपये के जाना मतलब महँगे हैं, इसलिए आप घर पे उगाएँ इनको और इनका फ़ायदा उठाएँ। काफ़ी अच्छे उग जाते हैं ये। तो बस इस तरह से ये देखिए थोड़ा ब्लू और ग्रीन टाइप हो गया है। इस तरह से आप इसको टी बनाएँ और पिएँ और अपना फ़ायदा आयुर्वेदिक उठाएँ।